खबर राइपूर से है जहां कब से दा हत्याकान मामली को लिकर बयान बासे देखने को मिल रही है कॉंगर्स मीडिया वभा के अध्यक्षो सुष्कील आनंदु सुखला ने कहा कि दुर्ग में एक ही परिवार के च्वार लोगों की हत्या मामले में आरोपियों को ग्रफ्तार किया जा चुका है पुलिस ने तक परता दिखाती हूँ का रवाई भी की उन्होंने कहा कि नेता प्रतपक्ष लाशो पर राचुनीती ना करें राचुनीती करने के लिए बहुत सारे विशह हैं अदि उन्हें ऐसा लगता है कि घटना की कुछ और बिंदू पर जाच की जाने जाए तो सम्मनित पुलिस सदिक्षा के पास जाकर कथ्यों से वे अवगत कराएं सरकार को किसी भी आपरादे घटना की जाच रोकने का सवाल ही नहीं उड़ता लेकिन जस घटना का पटाशेप हो गया सिर्फ राचुनीती करने के लिए उस घटना के बारे में बयान बाजी करना नेता प्रतपक्ष जैसे महत्पुन पर बैठे व्यक्ति को शुभ नहीं द पर एक ही पजवाज के चार लोगों की हत्या के मामले के आरोपी को गिरफतार किया जा जुका है अब पुलिस ने बड़ी तत्परता दिखाते हुए कारवाई की है नेता पजपक्ष लाशों पर राजनेती ना करे बहुत सारे विचा है राजनेती करने के लिए और जब ख सथ्यों से अवगत कराएं निश्चितों उसकी जाच कराई जाएगी सथकार को किसी भी अपरादिक घटना की जाच से रोपने का कोई सबाल ही नहीं उठता है हर घटना की जाच कराई जा सकती है